साथियों, आज का वीडियो SSC GD 1 march all shift में आए हुए प्रश्नों पर आधारित है। इसके पहले 42 क्वेश्चंस आपको करा चुका हूं। आज के वीडियो में बचे हुए प्रश्नों को देखेंगे। वीडियो कंप्लीट देखिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर से दबा दीजिएगा, ऐसे ही कंटेंट और एनालिसिस देखने के लिए। चलिए प्रश्नों का सिलसिला शुरू करते हैं। अगला प्रश्न है कि ट्यूलिप फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? ठीक है, ये आपसे पूछा गया था। तो ट्यूलिप जो फेस्टिवल है ये जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। ठीक है, कब मनाया जाता है? अप्रैल के महीने में, ये आपको ध्यान में रखना है। कहाँ मनाया जाता है जम्मू कश्मीर में? Indira Gandhi memorial tulip garden में। ठीक है, तो ये जो फैक्ट हैं इनको आपको ध्यान में रखना है, इस टाइप से क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना कौन सा मौलिक कर्तव्य है? तो ये पहला मौलिक कर्तव्य है, मतलब जो आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य होते हैं, ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में, ठीक है, ये जो राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना है ये किस नंबर पे आता है? ठीक है, ये बताना था आपको, तो ये पहले नंबर पे आता है। ठीक है, चलिए अब आगे डिटेल आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ, तो डिटेल में आपको बात आप आराम से समझ में आ जाएगी। पहले हम बात करते हैं कि मौलिक कर्तव्यों का संबंध किस अनुच्छेद से है, तो अनुच्छेद इक्यावन ए से है। किस भाग में है? भाग चार में है। ठीक है, अब मौलिक कर्तव्यों के प्रावधान की अगर बात करूं तो मौलिक कर्तव्यों का विचार रूस के संविधान, मतलब सोवियत संघ जिसको उस समय जाना जाता था, वहां से प्रेरित है। ठीक है, बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था 1976 में, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर इसे भाग चार में शामिल किया गया। ठीक है, मूल रूप से जो मौलिक कर्तव्य आपके हैं शुरू में दस थे, लेकिन बाद में जब छियासवां संविधान संशोधन हुआ है, कब? 2002 में, तो उसके माध्यम से एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ा गया। ठीक है, अगला है कि सभी ग्यारह कर्तव्य संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए और भाग चार में सूचीबद्ध हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण बात ये आपको ध्यान देने की है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की तरह, मतलब डीपीएसपी की तरह जो है मौलिक कर्तव्य भी क्या है, प्रकृति में गैर न्यायिक हैं, ये पूछा जाता है अक्सर। ठीक है, अब देखिए मौलिक कर्तव्यों की सूची क्या है, देख लीजिए। अभी आपसे जो क्वेश्चन ऊपर पूछा गया था कि राष्ट्रीय गान और राष्ट्रध्वज का सम्मान करना, ये कौन से नंबर पे आता है, तो देखिए पहले नंबर पे है ये। ठीक है, संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रीय गान का आदर करें, पहले नंबर पे है ना।
तो इसलिए जो ग्यारहों ग्यारह जो मौलिक कर्तव्य हैं क्रम वाइज ये आपको तैयार होना चाहिए। देखिए मौलिक कर्तव्य ये यूनिवर्सल है, आना ही आना है क्वेश्चन, निश्चित तौर पे घुमा फिरा के क्वेश्चन यहाँ से बनना ही बनना है, ठीक है। तो ये पहले की बात हो गई। अब सेकंड की अगर बात करें जो है तो स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखें और उनका पालन करें। तीसरे नंबर पे क्या है, भारत की समृद्धता, एकता, अखंडता की रक्षा करें तथा उसे अक्षुण्ण रखें, ठीक है। चौथा क्या है, देश की रक्षा करें और आवाहन किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें, ठीक है। पांचवा क्या है, भारत के सभी लोगों में समरसता, समान भातृत्व की भावना का निर्माण करें जो धर्म, भाषा, प्रदेश या वर्ग आधारित सभी प्रकार के भेदभाव से परे हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, ठीक है। छठवां है कि हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परिरक्षण करें। अगला है कि प्राकृतिक वातावरण जिसके अंतर्गत झील, वन, नदी, ठीक है, वन्य जीव आते हैं, उसकी रक्षा और संवर्धन करें, ठीक है। प्राणी मात्र के लिए दया भाव रखें, ठीक है। अगला है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें, ठीक है। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र प्रगति की ओर और निरंतरता बढ़ते हुए उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को प्राप्त किया जा सके, ठीक है। और ग्यारहवां जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो मौलिक कर्तव्य आप क्या है, जो अक्सर पूछा जाता है, छह से चौदह वर्ष की आयु के बीच के अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करना, ठीक है। ये छियासवां जो संविधान संशोधन हुआ था 2002 में, उसके द्वारा ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, ठीक है। अगले प्रश्न की अगर बात करूं तो भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकार की व्याख्या है, ठीक है। मौलिक कर्तव्य की तरह मौलिक अधिकार भी क्या है, यूनिवर्सल हैं, इनसे भी क्वेश्चन निश्चित तौर पे बनते ही बनते हैं। तो देखिए मौलिक अधिकार जो है ये भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है, ठीक है, ठीक। अब अगर बात करूं थोड़ा सा इसकी डिटेल के बारे में, तो संविधान के भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है। पूछा जाता है कि संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, तो भाग तीन को कहा जाता है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक, ठीक है। भारतीय संविधान में छह मौलिक अधिकार हैं, उनसे संबंधित संवैधानिक अनुच्छेदों के साथ उनका उल्लेख नीचे मैंने कर दिया है। पहला क्या है, समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह तक है। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद तेईस से चौबीस तक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस तक है।
ऐसे ही सांस्कृतिक एवं शैक्षिक अधिकार ये आपका अनुच्छेद उनतीस से तीस में है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में है। ठीक है, एक और मौलिक अधिकार था संपत्ति का अधिकार, लेकिन उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार को हटा दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि लिंगानुपात कितने पुरुषों पर महिलाओं की संख्या दर्शाता है? तो एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या लिंगानुपात कहलाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि किस राज्य को हरित क्रांति से सबसे ज्यादा फायदा हुआ? तो इसका जो राइट आंसर है वो है पंजाब और हरियाणा। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ में जब हरित क्रांति की शुरुआत हुई तो विशेषकर पंजाब और हरियाणा में जो है इसका ज़्यादा फायदा मिला। ठीक है, अगला प्रश्न है कि उस्ताद सहाफत अहमद खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है तबला। ठीक है, अगला प्रश्न है कि सोडोल नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो सोडोल नृत्य का संबंध जो है ये लद्दाख से है, हेमिस मठ में किया जाता है। सोडोल एक प्रसिद्ध नृत्य है जिसे कलाकार लद्दाख के राजा के लिए प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है बैडमिंटन में नेट के क्षैतिज शॉट मारने को क्या कहा जाता है? तो बैक हैंड ड्राइव बोला जाता है इसको। ठीक है, अब थोड़ा सा बैडमिंटन की बात हुई है, तो बैडमिंटन का जो कोर्ट होता है, बैडमिंटन कहाँ खेला जाता है? कोर्ट में खेला जाता है। तो उस कोर्ट की लंबाई क्या है, उसमें नेट होती है, नेट की ऊंचाई क्या है, इस पर भी क्वेश्चन बनते हैं। तो जो मैदान की लंबाई होती है, जो कोर्ट होता है, कोर्ट की लंबाई जो होती है वो छः दशमलव सात मीटर मतलब बाईस फीट होती है। बीच में एक नेट होता है, नेट की ऊंचाई कितनी होती है? एक दशमलव पाँच पाँच मीटर मतलब पाँच फीट एक इंच। अगला प्रश्न है कि राज्यसभा में केंद्र शासित प्रदेश के प्रतिनिधियों को कैसे चुना जाता है? ठीक है, तो देखिए राज्यसभा में प्रत्येक केंद्र शासित प्रदेश के प्रतिनिधि इस उद्देश्य के लिए विशेष रूप से गठित एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि केवल तीन केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से, दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व है, पूछा जा सकता है ये। ठीक है, अगला प्रश्न है कि केंद्र शासित प्रदेश पर किसका नियंत्रण होता है? तो केंद्र शासित प्रदेश पर जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का, केंद्र सरकार का नियंत्रण होता है। अनुच्छेद जो आपका दो सौ उनतालीस है उसके अनुसार भारत का राष्ट्रपति जो होता है केंद्र शासित प्रदेश का मुख्य प्रशासक होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि अरुणोदय योजना का संबंध है किस राज्य से है? तो इसका संबंध है असम से है। ठीक है, अरुणोदय योजना एक प्रमुख गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम है जिसे 2 अक्टूबर 2020 को असम सरकार द्वारा शुरू किया गया था। ठीक है, इस योजना के तहत राज्य के गरीब परिवारों को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण मतलब डीबीटी के माध्यम से शुरू में 830 रुपये प्रति माह की वित्तीय सहायता प्रदान की गई थी। बाद में राशि बढ़ा करके कितना कर दिया गया? एक हजार रुपये प्रति माह कर दिया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसका संबंध सत्रिया नृत्य शैली से है? ठीक है, तो ये ऑप्शन पे डिपेंड करता है। सत्रिया नृत्य के बारे में अगर बात करें तो ये असम का शास्त्रीय नृत्य है और आठ जो मुख्य भारतीय शास्त्रीय नृत्य परंपराएं हैं उनमें से ये एक है। वर्ष 2000 में इस नृत्य को भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में सम्मिलित होने का गौरव प्राप्त हुआ। पूछा जाता है 2000 में सत्रिया को शास्त्रीय नृत्य में शामिल किया गया। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से किसका संबंध है कुचिपुड़ी नृत्य शैली से है? तो राधा रेड्डी और राजा रेड्डी, ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, राधा और राजा रेड्डी जो है ये भारतीय कुचिपुड़ी नृत्य युगल हैं, गुरु हैं और कोरियोग्राफर हैं। ठीक है, वह कुचिपुड़ी के दक्षिण भारतीय नृत्य के प्रतिपादक के रूप में प्रसिद्ध हैं। उनके नाम कुचिपुड़ी नृत्य का पर्याय है, मतलब कौन जो नाम है ना वो कुचिपुड़ी नृत्य का क्या है, पर्याय है। और महत्वपूर्ण बात ये जान लीजिए कि उन्हें व्यक्तिगत रूप से और एक साथ पद्मश्री और पद्म भूषण पुरस्कार पाने वाले पहले जोड़े के रूप में जाना जाता है। कभी अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ऐसा पहला कौन सा जोड़ा है जिसको पद्मश्री और पद्म भूषण पुरस्कार दोनों मिला है, तो राजा रेड्डी और राधा रेड्डी। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तीरंदाजी में लक्ष्य के केंद्र का रंग क्या होता है? तीरंदाजी में लक्ष्य के केंद्र का रंग होता है पीला। ठीक है, गोल्डन कलर होता है। ठीक है, यह लक्ष्य एक आर्चर से, आर्चर मतलब जो धनुषधारी है, से 70 मीटर मतलब रिकर्व के लिए, रिकर्व के लिए 70 मीटर दूरी होता है और कंपाउंड के लिए 50 मीटर होता है लक्ष्य की दूरी। ठीक है, और जो लक्ष्य होता है उसमें पांच रंग बने होते हैं जिसमें सुनहरा, लाल, नीला, काला और सफेद रंग होता है। ठीक है, हर रंग का अपना अलग-अलग नंबर होता है। ठीक है, इसके अंदर एक गोल्ड मतलब सुनहरे रंग का होता है जिसपे अगर खिलाड़ी निशाना लगाता है तो 10 या 9 अंक मिलता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि लौह पाषाण काल में मनुष्य ने सबसे पहले किस औजार, औजार का प्रयोग किया था? तो कुल्हाड़ी का प्रयोग किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीएसटी कब लागू किया गया था? तो जीएसटी आपका 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ। ठीक है, देखिए जीएसटी को 101वें संशोधन अधिनियम के रूप में पारित किया गया था। ठीक है, महत्वपूर्ण बात यह है, ध्यान रखिएगा, 101वें संशोधन अधिनियम के रूप में इसको पारित किया गया था। ठीक है, भारत के राष्ट्रपति ने 12 अप्रैल 2017 को केंद्रीय जीएसटी कानून को स्वीकृति दी थी। यह पूरे भारत में वस्तुओं और सेवाओं के निर्माण, बिक्री और उपभोग पर क्या है, अप्रत्यक्ष कर है। ये ध्यान रखना है, क्या है, अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स है।
अगला प्रश्न है कि सत्रिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? देखिए क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया, ठीक है। तो असम का है ये, कहाँ का है? असम का है, ठीक। सत्रिया नृत्य शैली को पंद्रहवीं शताब्दी ईस्वी में महान वैष्णव संत और असम के सुधारक, समाज सुधारक महापुरुष शंकर देव द्वारा वैष्णव आस्था के प्रचार के लिए एक शक्तिशाली माध्यम के रूप में पेश किया गया था। अक्सर पूछा जाता है क्वेश्चन है कि सत्रिया नृत्य के जनक का नाम पूछा जाता है तो महापुरुष शंकर देव, ठीक है, ये एक वैष्णव संत थे, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व राज्य के लिए कैसे होते हैं? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं, मतलब डीपीएसपी जो होता है, ये राज्य के लिए कैसे होते हैं? ये राज्य के लिए जो है कल्याणकारी होते हैं। कैसे होते हैं? कल्याणकारी होते हैं। देखिए भारतीय संविधान का जो भाग चार है उसके अंतर्गत अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक जो है ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व मतलब डीपीएसपी हैं, ठीक है। इस भाग में निहित प्रावधानों को किसी भी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, लेकिन यह तत्व देश के शासन में मौलिक है और कानून बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जनगणना कितने वर्षों के बाद होती है? तो जनगणना दस वर्षों के बाद होती है भारत में, ठीक है। रणजी ट्रॉफी कौन आयोजित करता है? अगला क्वेश्चन था। तो रणजी ट्रॉफी जो है ये बीसीसीआई आयोजित करता है, ठीक है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण बात और जान लीजिए, रणजी ट्रॉफी का जो पहला मैच हुआ था वो चार नवंबर उन्नीस सौ चौंतीस को हुआ था। कहाँ हुआ था? मैसूर बनाम मद्रास के बीच चेपक चेन्नई क्रिकेट, मतलब चेपक क्रिकेट स्टेडियम जो है, चेन्नई क्रिकेट स्टेडियम जो है वहाँ हुआ था, ठीक है। अब प्रेजेंट अगर बात करूं, वर्तमान समय की अगर बात करूं तो रणजी ट्रॉफी 2023 के फाइनल में सौराष्ट्र ने बंगाल को नौ विकेट से हराया। मतलब रणजी ट्रॉफी 2023 का विजेता कौन है? सौराष्ट्र है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो वर्तमान अध्यक्ष हैं शांता कुमार, ठीक है, ठीक। अगला प्रश्न है कि अमजद अली खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो अमजद अली खान का संबंध है सरोद वाद्य यंत्र से है, ठीक है। इनको भारत सरकार द्वारा सन उन्नीस सौ इक्यानवे में कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि पाक जलडमरू मध्य किन दो देशों के बीच में है? तो पाल पाक जग जलडमरू मध्य जो है ये भारत और श्रीलंका के बीच में है। अंग्रेजी में इसको जो है पाक स्ट्रेट कहा जाता है, ठीक है। ये एक जल संयोगी है। एक चीज और ध्यान रखिए, महत्वपूर्ण बात जो है पूछा जाता है कि पाक जलडमरू मध्य को सबसे पहले किसने तैर करके पार किया था? तो मिहिर सेन ने उन्नीस सौ छियासठ में इसको सबसे पहले तैर करके पार किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि संसद सत्र बुलाने का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो अनुच्छेद 85 इसका राइट आंसर है। देखिए, भारतीय संसद में राष्ट्रपति और दो सदन कौन कौन से? राज्यसभा, राज्यसभा मतलब राज्यों की परिषद, और लोकसभा, लोकसभा मतलब लोगों का सदन, ये होता है। ठीक है, तो राष्ट्रपति के पास संसद के दोनों में से किसी भी सदन को, मतलब राज्यसभा चाहे लोकसभा, दोनों में से किसी भी सदन को बुलाने या स्थगित करने या लोकसभा को भंग करने की क्या है, शक्ति होती है। किसके पास? राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 अगस्त 2023 को लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को प्रदान किया गया। ठीक है, महत्वपूर्ण बात इसमें जानिए कि प्रधानमंत्री मोदी इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले इकतालीसवें व्यक्ति बने हैं। ये पुरस्कार कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ था और यह पुरस्कार प्रतिवर्ष से लोकमान्य तिलक की पुण्यतिथि पर 1 अगस्त को गृह मंत्रालय द्वारा प्रदान किया जाता है। ठीक है, ध्यान रखना है आपको। अगला प्रश्न है कि कानून के समक्ष समानता का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो कानून के संबंध समा, आ, सम, आ, कानून के समक्ष समानता का संबंध जो है अनुच्छेद 14 से है। ठीक है, भारतीय संविधान के भाग 3 में मौलिक अधिकारों के तहत अनुच्छेद 14 के अंतर्गत विधि के समक्ष समता एवं विधियों के समान संरक्षण का उपबंध किया गया है। ठीक, अगला प्रश्न है कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी। ठीक है, ये जो है भारत के डेक्कन, डेक्कन मतलब दक्खन क्षेत्र में स्थित था। ठीक है, यह 1336 में संगमा राजवंश के दो भाई हरिहर राय और बुक्का राय द्वारा स्थापित किया गया था। पूछा जाता है ये, ठीक है, कि हरिहर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की। ठीक है, इसका क्वेश्चन बनता है। अगला प्रश्न है, सकारात्मक का विलोम पूछा गया तो नकारात्मक होता है। ठीक है, आकाश का पर्यायवाची आपसे पूछा गया तो आकाश का पर्यायवाची होता है नभ, अनंत, अभ्रम, पुष्कर, शून्य, तारापथ, अंतरिक्ष, आसमान, फलक, व्योम, दिव, खगोल, गगन, अंबर। अब जैसा ऑप्शन रहेगा वैसा आप टिके करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मुहावरा था कि आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का अर्थ क्या होता है? आधा तीतर आधा बटेर मुहावरे का मतलब होता है बेतुका मेल। क्या होता है? बेतुका मेल, मतलब हंसों के बीच में जैसे क्या बैठ जाए, बगुला बैठ जाए, तो क्या हो गया? बेतुका मेल हो गया। ठीक, अच्छा, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। ठीक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए आप, जो है इंतजार मत किया करिए कि पीडीएफ आए तो फिर चलो ज्वाइन करूं। ठीक है, तो उसको ज्वाइन करके रखिए, वो हमारे आपके बीच कम्युनिकेशन का एक मजबूत साधन है। वहां आप आकर के मुझसे डायरेक्ट कुछ भी पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, दिक्कत परेशानी जो है अपनी आप शेयर कर सकते हैं। ठीक, वीडियो अगर अच्छा लगा हो आज का तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।